Budh Gochar में किनका भाग्योदय होगा? Budh Gochar में किनकी चांदी चांदी होगी? Budh Gochar में किनका भला होगा? Budh Gochar में किनकी जेब भरेगी? Budh Gochar में किनकी तरक्की होगी? देखिए सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ kavita राणा, मेरे साथ मौजूद हैं आचार्य मयंक शर्मा जी। मयंक जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद kavita जी, सभी दर्शकों को सादर नमस्कार।
ग्रह गोचर की इस दुनिया में देखिए 29 जून को बुध का महागोचर होने जा रहा है और वो भी कर्क राशि में, जो कि 20 जुलाई के आसपास या फिर कहें कि 19 तक रहेगा। अब देखिए बुध की इतनी बड़ी भूमिका है हमारे जीवन में। बुध गणित का, आपके ज्ञान का, आपके विवेक का, आपके धन का सबसे बड़ा कारक माना गया है। ग्रहों में राजकुमार की जो उपाधि है बुध को ही दी गई है और ऐसे में बुध का यही गोचर यानी कि ये जो राशि परिवर्तन है 12 की 12 राशियों के जुड़े जितने भी जातक है उनके लिए कितना फायदेमंद साबित हो रहा है और चंद्रमा के घर में बुध की मौजूदगी आप लोगों के लिए क्या कुछ लेकर आएगी, विस्तार से जानेंगे 12 राशियों के लिए। आइए मयंक जी से जानते हैं क्या कहती है बुध की यही चाल। बताएं मयंक जी।
देखिए kavita जी, बुध जो ग्रह है अपनी खुद की राशि से निकलकर कर्क राशि में प्रवेश करेंगे।
हम्म। जी।
कर्क राशि कहते हैं ना, बुध इनके शत्रु मानेंगे।
हम्म। जी।
चंद्रमा और बुध में मित्रता नहीं देखी गई है और जब बुध कर्क राशि में रहते हैं तो कुछ अजीब से परिणाम देते हैं, कंफ्यूजन ज्यादा रहती है, जो एक्सपेक्टेशन रहती है रिजल्ट्स आने की उतनी बेहतर नहीं रहती है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
जब जब बुध, बुध जो है गोचर में कर्क में आएंगे, अब जब यहाँ सूर्य का साथ अगर मिल जाए, शुक्र का साथ मिल जाए, तो ये ऐसा बुध जो है फिर शुभ फलदायी हो जाता है, फिर उनका प्रभाव लेके रिजल्ट देगा।
जी। हम्म। जी।
लेकिन जो ग्रह स्थिति बन रही है, जैसे आपने बताया कि 29 जून से लेके और हम दर्शकों को बता दें 20 जुलाई सुबह 11:30 बजे तक जो है ये कर्क राशि में रहने वाले हैं बुध ग्रह।
जी।
तो इतने समय तक किन राशियों को क्या लाभ मिलेगा, किन राशियों को सावधानियां रखनी है और अंत में क्या उपाय हैं, ये सब आपको बताएंगे।
हम्म। जी।
उससे पहले बता दें कि बुध का कर्क राशि में आना शेयर मार्केट में थोड़ा उतार चढ़ाव दिखाता है, क्योंकि फ्लक्चुएशन कर्क राशि जो है ना kavita जी, अनस्टेबल राशि है, स्थिर राशि नहीं में आती है, तो चंचल स्वभाव की कर्क राशि होती है।
हम्म।
वहां बुध ग्रह आते हैं तो मार्केट को ये कभी तो बहुत ज्यादा शेयर मार्केट छलांग मारेगा, आप देखेंगे 29 जून के बाद कभी एकदम डाउन हो जाएगा।
जी।
ऐसे इस समय बहुत से लोगों को सोच समझकर शेयर मार्केट में या म्यूचुअल फंड में निवेश करना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो जाए कि ऐसी जगह पैसा लग जाए कि वो पैसा कम हो जाए जितना आपने लगाया है या डूब भी जाए। तो इन चीज़ों का फ़र्क पड़ता है। वाणी का कारक है बुध, ज्ञान का कारक है, ज्योतिष का कारक है, गणित का कारक है।
हम्म।
तो इन सब चीज़ों की बढ़ोतरी करते हैं। लेकिन बुध का कर्क राशि में आना मन में कंफ्यूजन, तनाव या चिंता या आ, कुछ लोगों को स्ट्रेस ज़रूर देके जाएगा। तो थोड़ा सा सावधानी रखें, अंत में उपाय भी बताएँगे।
चलिए बिल्कुल, तो आइए इसी पे आगे इसको इसी कड़ी में आगे बात करते हुए अब हम जानेंगे कि राशियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। पॉइंट टू पॉइंट मयंक जी से जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे मंगल की राशि मेष के बारे में।
देखिए, मेष वालों के लिए ये बुध का गोचर जो है सुख साधनों के लिए अच्छा है और काम कारोबार में भी लाभ मिलेगा, आर्थिक स्थिति को मजबूत करेगा, लेकिन मानसिक चिंता से ग्रसित रखेगा।
हम्म। जी।
इस समय आपको थोड़ा सा अपनी माताजी की सेहत का भी ध्यान रखें और कोशिश करें कि इस समय किसी भी बातों के बारे में ज़्यादा सोचने से बचना चाहिए। कर्म करें और उस कर्म का बेहतर फल भी आपको निश्चित रूप से मिलेगा। तो एक तरीके से देखा जाए तो आपके लिए गोचर काफ़ी अच्छा है।
वृषभ के लिए,
वृषभ राशि वालों के जो क्रिएटिव फ़ील्ड से जुड़े लोग हैं, पत्रकार हैं, फ़िल्म लाइन में हैं, राइटर, पोएट हैं या एंकर, रिपोर्टर हैं, उनके लिए गोचर बहुत ही अच्छा रहेगा। यहाँ वृषभ राशि वालों का भाग्य भी साथ देगा, Dharam Karam में रुचि आपकी पूरी तरीके से बनी रहेगी।
मिथुन,
मिथुन राशि वालों, इस समय धन लाभ की प्राप्ति हो सकती है, काम कारोबार अच्छा रहेगा और घर परिवार में खुशी का माहौल रहेगा, आपकी सेहत में भी सुधार होगा और सभी कार्य पूर्ण होते हुए भी नजर आ रहे हैं।
मेष वृषभ मिथुन के बाद आगे बढ़ते और जान लेते हैं कर्क के बारे में।
अब इन्हीं की राशि में बुध आएँगे, मन में नई उमंग, नई तरंग रहेगी, संगीत में रुचि आपकी बढ़ जाएगी, काम कारोबार आपका अच्छा चलेगा, साथ ही साथ आपका वैवाहिक जीवन भी अच्छा रखेंगे बुध, लेकिन कोई ना कोई मानसिक चिंता जरूर बनी रहेगी।
हम्म।
किसी चीज को लेके चिंता, किसी काम को लेके, भविष्य को लेके चिंता करेंगे, उस चीज से बचना चाहिए। व्यापारियों के लिए, नौकरी पेशा लोगों के लिए ये गोचर बहुत ही शानदार है।
सिंह राशि,
सिंह राशि वालों, उस दौरान धन हानि होने की आशंका है, तो मैं साफ शब्दों में कहूंगा कि धन का निवेश बिल्कुल ना करें, किसी को पैसा उधार ना दें, लॉटरी, जुआ, सट्टा, शेयर मार्केट, इन चीज़ों से अभी आपको दूर रहना चाहिए।
जी।
और खासकर अगर बात करें तो जुलाई, बीस जुलाई तक तो विशेषकर ये समय सावधानी पूर्वक चलने का है। किसी भी कार्य व्यवसाय में परिवर्तन से बचें और सोच समझकर कोई भी ठोस निर्णय लेना चाहिए।
कन्या,
कन्या राशि वालों के लिए धन लाभ के संकेत सबसे अच्छे रहेंगे। ये समय आपकी प्रगतिशील होने का है, काम कारोबार अच्छा चलेगा, नौकरी में भी सफलता मिलेगी और धन ऐश्वर्य भी बढ़ेगा।
चलिए आइए बात करते हैं तुला के लिए कितना लाभ है।
तुला राशि वालों के लिए कार्य क्षेत्र पर आपका मनपसंद कार्य आपको इस समय मिल सकता है, मन चाही जगह पोस्टिंग आपकी हो सकती है इस समय। इस समय सभी कार्यों में सफलता मिलेगी, धन लाभ भी अच्छा होगा और आपका व्यापार हो या नौकरी हो वो भी आपकी बहुत अच्छी यहाँ पर चलती हुई नजर आ रही है।
इसी कड़ी में मयंक जी वृश्चिक कितना लाभ उठा पाएगी इस गोचर स्थिति में?
देखिए, वृश्चिक राशि वालों के लिए समय थोड़ा मिला जुला रहेगा। हालांकि Dharam Karam में रुचि आपकी बरकरार रहेगी, और सेहत का यहाँ थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा और भाग्य भी आपका यहाँ साथ देगा।
जी।
लेकिन कोशिश करें कि संबंधों में मधुरता लाने का प्रयास करें, किसी भी तरह के विवाद से आपको दूर रहना चाहिए।
धनु राशि।
धनुराशि वालों, ये गोचर स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों की ओर इशारा कर सकता है। आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना चाहिए, धन का कहीं निवेश नहीं करना चाहिए। हालांकि इस समय जो कारोबारी हैं उनके लिए ये समय जो है थोड़ा सा बुध के इस गोचर के चलते लाभ थोड़ा सा कम रहेगा, तो यहाँ आपको अपने जीवन साथी की सेहत का भी ध्यान रखना चाहिए।
जी। मकर।
मकर राशि वालों के लिए गोचर सर्वोत्तम है। यहाँ वैवाहिक सुख भोगेंगे आप, वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा, प्रेम प्रसंग में सफलता मिलेगी, काम कारोबार भी अच्छा रहेगा और अच्छा खासा धन लाभ भी आपको मिलता हुआ नजर आ रहा है।
हम्म। चलिए इसी कड़ी में बात करेंगे कुंभ के बारे में।
कुंभ राशि वालों के लिए ये गोचर जो है शत्रुवादा, परेशानी, कोर्ट कचहरी के मुकदमे, इसमें आपकी परेशानियों को बढ़ा सकता है।
हम्म।
इस समय खर्च भी आपका अधिक रहेगा, मन में नेगेटिविटी रह सकती है, यानी कि मन किसी चीज को लेकर परेशान रह सकता है।
जी।
तो यहाँ पर आपको बुरे विचार मन में लाने से बचना चाहिए, अपनी सेहत का ध्यान रखें और विवादों से दूर रहेंगे तो उतना ही बेहतर रहेगा।
मीन राशि, माफ कीजिए, कुंभ हो गया ना, मीन राशि।
मीन राशि, आ, बिल्कुल मीन राशि वालों की बात करें तो मीन राशि वालों के लिए गोचर अच्छा रहेगा।
हम्म।
यहाँ आपके संतान की तरक्की होगी, आपको लव रिलेशनशिप में, मैरिड लाइफ में काफ़ी अच्छी सक्सेस मिलेगी, आपका करियर भी बहुत अच्छा रहेगा, व्यापार में धन लाभ होगा, सुख समृद्धि बढ़ेगी और जो लोग नौकरी चेंज करना चाह रहे हैं उनके लिए भी kavita जी ये गोचर बहुत अच्छा रहेगा।
जी।
बुध के इस गोचर के चलते आपको संगीत में रुचि बढ़ेगी, हास्य विनोद भी दिन प्रतिदिन बढ़ता चला जाएगा। तो कुल मिलाकर ये गोचर आपके लिए मीन राशि वालों काफी अच्छा रहेगा।
तो ये हमने मयंक शर्मा जी से जाना कि किस प्रकार से बुध की जो ये गोचर है, बुध का जो महाराशि परिवर्तन है बारह की बारह राशियों के लिए यानी कि आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, कैसा बीतेगा। और इसी के साथ हम दोनों को दीजिए इजाजत। नमस्कार।